लेटेस्ट नियूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले नमस्कार बी बी एयूज में आपका स्वागत है सर्दियों में अगर हिल स्टेशन पर विकेन का प्लान बनाने जा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है आज हम आपको ऐसी जगहों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां से आप वापस ही नहीं आना चाहेंगे भारत की इन जगहों पर बने अद्वभूत कुंडों में सालों पानी गर्म रहता है इसी वज़े से सर्दियों में इन जगहों पर परियटकों की भीड लग जाती है इन जगहों के रहसे के बारे में आज तक कोई समझ नहीं पाया है यमनोत्री उतरा खंड यमनोत्री में बने कई कुंडों में से एक सूरे कुंड का पानी साल भर गर्म रहता है इसकुड का पानी इतना गर्म होता है कि इसमें लोग खाना तक पका लेते हैं बक्रेश्वर, पस्चिम मंगाल, पस्चिम मंगाल के मिस्थित बक्रेश्वर के इसकुण का पानी गर्म होने के साथ साथ पवित्र भी है, इसी कारण इसकुण में सनान करने के टूरिस्ट दूर दूर से आते है, मनिकरण, कुलूही माचल प्रदेश में कुलू से 45 किलोमीट की दूरी पर बने तुलसी शाम कुंड में आप एक नहीं, बलकि तीन गर्म कुंड में सनान का मजा ले सकते हैं. इसके अलावा यहां पर बने 700 साल पुराना रुकमीनी मंदिर को भी आप देख सकते हैं. यूमे समधोंग, सिक्किम हर समय बर्फ से धके सिक्किम की यूमे समध कुंड में बना कुंड 15,500 फीट की उंचाई पर स्थित हैं, जिसका तापमान हमेशा 50 डिग्री रहता है. बर्फ से धके रहने के बावजूद भी यहां पर कुल 14 सलफर या गर्म पानी के कुंड है. पनामेक, लद्दाक फूलों की घाटी के साथ साथ इस जगहें को गर्म पानी के कुंड से भी जाना जाता है. इस कुंड के पानी में बुलबुले निकलते हुए देख सकते हैं.